कहते हैं कि कुछ भी करो, कैसे भी करो, बच्चों को बेचो, कुछ भी करो, हमारा पैसा दो। और कुछ लोग तो दबंग इतने आते हैं कि थाने में रिपोर्ट कर देते हैं उल्टी सीधी, और लेडीजें आती हैं बोलती हैं कि तेरे ऊपर इल्जाम लगाएंगे, गलती गंदी बातें करती हैं, उनका पैसा हम कहाँ से लें, घर से दुबक दुबक के हम टूट ही जाते हैं बच्चों का पेट।
नमस्कार साथियों, न्यूज़क्लिक में हम आपका स्वागत करते हैं। बाजार का सबसे क्रूरतम रूप ये होता है जब पैसे से पैसे बनाने की कोशिश की जाती है, यानी कि काम पे ध्यान नहीं दिया जाए, केवल पैसे से पैसा बनाया जाए। चिट फंड कंपनियां अक्सर हाँ यही करते आ रही हैं। सब कुछ ठीक ठाक चलता है और अचानक ये पता चलता है कि चिट फंड कंपनी फरार हो गई। चिट फंड कंपनियों में एक कंपनी PACL, जिसको लेकर के बहुत सारा विवाद छिड़ा है, इससे लगभग 50,000 करोड़ रुपए भारत का चूना लगा दिया है, जिससे लगभग 5 करोड़ 80 लाख लोग प्रभावित हो रहे हैं। कहने का मतलब यह है कि 5 करोड़ 80 लाख परिवार प्रभावित हो रहे हैं। इस पूरे मसले को लेकर के आज ऑल इन्वेस्टर सेफ्टी ऑर्गेनाइजेशन ने विरोध प्रदर्शन किया। इस पूरे मसले पर बातचीत करते हैं उन्हीं के कुछ सदस्यों से, जिसमें हमारे साथ हैं AISO के प्रेसिडेंट पृथ्वीराज यादव जी, AISO के ट्रेजरर और एडवोकेट नवल किशोर स्वामी जी, AISO के कोऑर्डिनेटर मेजर प्रियदर्शी और AISO के जनरल सेक्रेटरी अरुण कुमार। आप सभी का न्यूज़क्लिक में हम स्वागत करते हैं। तो पहला सवाल यही बनता है प्रेसिडेंट सर कि ये PACL का पूरा मसला क्या है, संक्षिप्त में अगर आप बता पाएं, और आखिरकार क्यों जरूरत पड़ी कि निवेशकों की सुरक्षा के लिए एक अखिल भारतीय स्तर पर संगठन बनाया जाए।
PACL एक ग्रुप ऑफ कंपनीज जो 1983 से शुरू हुआ, लेकिन और नाम बदलते बदलते उन्होंने PACL 1996 से शुरू किया। एक रजिस्टर्ड कंपनी है, जयपुर से रजिस्टर्ड, रियल एस्टेट के नाम पे रजिस्टर्ड हुआ और लोगों का पैसा इन्वेस्ट करते थे इसमें कि आपका पैसा ज़मीन में निवेश करेंगे और उसको डेवलपमेंट करके आपका पैसा वापस लौटाया जाएगा बढ़ा करके। ऐसा चल रहा था 1996 से 2014 तक बराबर चला। कंपनी पैसा देती रही, लोग इन्वेस्ट करते रहे। जुलाई 2014 में, नहीं सॉरी 22 अगस्त 2014 में जब मोदी सरकार आई तो मोदी सरकार ने सेबी को और अधिक पावर दिए गए और उस पावर का सबसे पहला प्रयोग PACL पर हुआ। PACL को बैन किया, उनको आदेश दिया कि आप सारा कारोबार बंद करके विद इन 90 डेज लोगों का पैसा दे दिया जाए।
सेबी 90 डेज में प्रैक्टिकली पैसा देना पॉसिबल भी नहीं था, कारण कि वो 49,000 करोड़ रुपया और investors की संख्या 5.85 करोड़, पॉसिबल नहीं था विद इन 3 मंथ पैसा देना। PACL company सेबी के ऑर्डर के अगेंस्ट सेट में चली गई, सेट ने भी उसी ऑर्डर को रखा। उसके बाद जब investors ने ये महसूस किया कि सरकार ने उसको प्रतिबंध कर दिया, पैसा हमारा फंस गया है, उसमें मिलने की कोई संभावना नहीं दिख रही है, तो एक संगठन बनाया गया सारे investors ने मिलकर के जुलाई 2015 में, और वो सारा लोगों के लिए लड़ाई और संघर्ष, हेजिटेशंस, कानूनी, ये सब लड़ना शुरू किया। पहले लोग अलग अलग प्रदेश में थोड़ी थोड़ी संख्या में इकट्ठे होकर अपनी बात रख रहे थे, फिर सारे लोग इकट्ठे हुए और ऑर्गेनाइजेशन को रजिस्टर्ड करा करके हम सेबी और PACL company से पहले supreme court में चले गए कैविट के माध्यम से, ताकि investors का हित को supreme court सुने और उनका कंपनी का और सेबी का क्या मैटर रहेगा, लेकिन investors को सुने। मैं धन्यवाद दूंगा उस टाइम के जो भी जजेस थे, उन्होंने बहुत शॉर्ट पीरियड में एक investors के हित में डिसीजन दिया। 2 फरवरी 2016 को एक कमेटी का गठन किया। मिस्टर RM Lodha, जो CJI chief justice of India रहे हैं, सेबी के ऑफिसर्स को लेकर एक कमेटी का गठन हुआ और उनको ये आदेश दिया था कि सारी असेट्स और प्रॉपर्टी जो PACL की है उसका ऑक्शन करके, नीलाम करके investors को पैसा दिया जाए। किंतु उसके बाद बड़े दुख का विषय है कि कंप्लीट 3 साल होने के बावजूद भी investors का अभी तक पैसा नहीं मिला। बहुत ऊंट के मुंह में जीरा से भी कम वाली बात सेबी ने शुरू की। उन्होंने जनवरी 2018 में एक पोर्टल जारी करके 2500 रुपये तक जिनका इन्वेस्ट था, ऐसे investors से डॉक्यूमेंट मांगना शुरू किया। क्योंकि वो संख्या supreme court में ही लोढ़ा ने पेश की है, जो वो है 1 करोड़ 43 लाख, लेकिन चूंकि पैसा उसमें 2500 वाले में investors का जो रिफंड किया है वो संख्या है 1,13,000, यानी उसको परसेंटेज में निकालें तो वो 0.80 बैठती है, यानी 1% पे नहीं बैठती है। लगातार चूंकि हेजिटेशन करती रही ISO investors के हित में और supreme court में भी कानूनी लड़ाई कंटिन्यू लड़ रही है, तो 2 फरवरी 2019 को हमने संसद मार्ग पर एक बड़ा हेजिटेशन किया। उसी का परिणाम रहा कि सरकार ने उसको प्रेशर समझा, लोगों की तकलीफ़ को समझा, सेबी ने भी समझा कि विरोध लगातार बढ़ता जा रहा है, ये और बढ़ेगा, तो उन्होंने एक और पोर्टल जारी कर दिया 8 फरवरी 2019 को कि लोग अपने क्लेम पेश कर दें। लेकिन वो इतना डिफेक्टिव है, उसमें ऐसी ऐसी कंडीशंस रख दी कि बैंक, पोस्ट ऑफिस, LIC और उसके समानांतर चलने वाली government, public sector, private sector, किसी भी कंपनी ने वो कागजात आज तक नहीं मांगे। ऐसे कागजात उन्होंने मांगना शुरू कर दिया। उनकी जो उन्होंने पोर्टल जारी किया, जो उनकी एक वेबसाइट है वो इतनी धीरे चल रही है कि एक कागज़ को अपलोड करने में 4 से 5 घंटा लग रहा है। ऐसे डॉक्यूमेंट्स मांग लिए, चूँकि इन्वेस्टर जो PACL के हैं वो रूरल और रिमोट एरिया के लोग हैं, मजदूर लोग हैं, किसान लोग हैं, उनके पास वो सारे डॉक्यूमेंट्स अवेलेबल होना बहुत मुश्किल है। ये सारी बातें हमने सेबी को 3 लेटर अलग अलग डेट्स में दे करके भी कहा, उन्होंने कोई रेस्पॉन्स नहीं दिया। उसी के सिलसिले में आज हमने भारत के 2/3 राज्यों में जो सेबी के ऑफिसर्स हैं स्टेट वाइज, वहाँ पर हमने एक एजिटेशन रखा है, विरोध प्रदर्शन रखा है कि उसकी वेबसाइट की गति को बढ़ाएं, जो अनवांटेड जो पेपर्स जिनकी ज़रूरत नहीं है उनको आप ना मांगें। केवल आपको पॉलिसी जैसे LIC में होता है, दूसरी जगह होता है कि हम एक पॉलिसी अपनी उनको दे दें और वो हमारा पैसा दे दें, सारा रिकॉर्ड उनके पास, CBI ने सारा रिकॉर्ड उठाया हुआ है।
अरुण जी, निवेशकों की सुरक्षा करने का दायित्व भारत जैसे लोकतांत्रिक देश में सेबी को है, वो एक संस्था है जो निभाती है। और इतना बड़ा घोटाला हो गया 2016 के बाद से अभी तक कुछ नहीं किया गया और 2014 से परेशानियां आ रही हैं। आपको लगता है सेबी ने कुछ अच्छे कदम लिए? और अभी जो बात चल रही है जिसमें वो कह रही है कि ऑनलाइन आप जा कर के अपना क्लेम प्रस्तुत कीजिए, तो इस पर भी आप लोग की कुछ आपत्तियां हैं, तो ये पूरा क्या है?
जो सेबी का गठन ही भारत सरकार ने किया, भारत सरकार की एजेंसी है और इसका दायित्व है कि कहीं पे भी किसी का भी अगर पैसा लगा है, कहीं पे निवेश किया है और वो किसी भी आधार पे है, किसी भी कंपनी का, तो उसको देखे और चलते हुए दशा में देखे। ये नहीं कि अगर कहीं पे 1 करोड़ 5 करोड़ लोग पैसा लगा दिया, उसके बाद आप जगते हो और जगने के बाद आप कंपनी को बंद कर देते हो, और कंपनी को बैन करने के बाद जो पैसा लोगों का वहाँ पे लगा है उसकी जिम्मेवारी किसकी है? एक्चुअल में तो सेबी का गठन इसलिए हुआ था कि किसी का पैसा फंसे नहीं और उसका पैसा सुरक्षित रहे, सुरक्षित लोगों उसके हाथों में जाए। आप इतिहास उठाकर देख लीजिए, जब से सेबी बना है आज तक किसी भी जितनी भी कंपनियां उन्होंने बंद की, किसी कंपनी का पैसा, निवेशक को पैसा सेबी ने लौटाया नहीं है। लौटाने की जिम्मेवारी सेबी अपने आप को नहीं समझती, जो कि उसका जिम्मेवारी है, जो करना चाहिए। आज तक नहीं हुआ, किसी का पैसा नहीं मिला। हमारा मामला सेबी के साथ साथ LODHA COMMITTEE, जो कि हमारे रिटायर्ड पर्सन है, चीफ जस्टिस रह चुके हैं supreme court में, माननीय RM Lodha साहब, उनके द्वारा कमेटी गठन हुआ है supreme court के आदेश पे। कमेटी भी है और कमेटी के अंदर जो सदस्य हैं वो सेबी के ही लोग हैं, ठीक है। और उनकी जिम्मेवारी है कि जो भी एसेट्स है कंपनी का, वो जो देनदारी है उससे कई गुना, भारत के कई सारी एजेंसीज ने बताया कि अगर 49,100 करोड़ है तो उसका जो प्रॉपर्टी है, जो प्रॉपर्टी की अगर वैल्यू आंका है उन लोगों ने तो वो करीबन करीबन 1,85,000 करोड़। तो हमारा जो देनदारी है निवेशकों का पैसा जो देना है कंपनी ने, कंपनी के माध्यम से जो मिलना चाहिए था, वो तो थोड़े पैसे हैं। तो मुझे नहीं लगता कि कमेटी के पास, सेबी के पास सारी प्रॉपर्टी है, चल अचल संपत्ति है, उसको बेच के उसको पैसा देना, इसमें दिक्कत कहाँ है? और इतना डिले क्यों हो रहा है? 2016 में ऑर्डर हो चुका और अब तक कुछ हुआ नहीं। अभी कुछ दिन पहले इन्होंने, सेबी ने एक पोर्टल जारी किया कि 2500 तक के जो निवेशक हैं वो अपना पैसे के लिए आवेदन करिए। हमने आवेदन किया, उसके पैसे नहीं आए। थोड़े से लोगों को आप दे दिए उस टाइम जो है, और लोग उसके बाद उसके ऊपर आपकी कोई अब तक जो है किसी तरह का रिस्पॉन्सिबल जो आपको बताना चाहिए लोगों को कि भाई क्यों नहीं दिया, आगे कब देंगे, कोई जवाब नहीं है सेबी का।
नवल किशोर जी, आप तो एडवोकेट भी रहे हैं, तो चिट फंड कंपनियां में ऐसा क्या कानूनी लूप होल्स होता है कि इतना बड़ा वो फ्रॉड कर लेती हैं, और एक जब निवेशक को कैसे कैसे परेशानियों का सामना करना पड़ता है जब वो सोचता है कि चलो मैं कानूनी रूप से अपना पैसा निकाल के रहूंगा?
अच्छे से सवाल किया सर आपने। मैन क्या होता है कि जितनी भी ऐसी कंपनियां होती है उनके ऊपर अभी तक भारत में कोई ऐसा एक्ट नहीं है, ना कोई अथॉरिटी है। इस कारण से ये समस्या उत्पन्न होती है और पिछले लंबे टाइम से ऐसा हो रहा है। चाहे सहारा का मैटर ले ले, शारदा का ले ले या इनका ले ले। एक्चुअली क्या होता है कि इन जो संस्थाएं जितनी भी है, कंपनियां हैं, उनमें इतनी कमियां नहीं है जितनी भारत सरकार या इसके ऊपर एक्ट ना होने के कारण ये समस्या पैदा हो रही है। PACL का ही हम मामला ले ले। PACL में सेबी और PACL की जो मेन समस्या है इनके आपस में, वो इनकी एक्टिविटी को लेके है। सेबी का मानना है कि आपने रियल एस्टेट का रजिस्ट्रेशन करके और आप इसकी आड़ में चिट फंड का काम कर रहे हो और जो है टैक्स बचाने का काम कर रहे हो। कंपनी का मानना है कि हमने रियल एस्टेट का काम किया है, रियल एस्टेट में हमने पैसा जमा किया है और पिछले 30 साल से लोगों को टाइम टू टाइम पैसा दिया भी है और है भी। वास्तविक स्थिति भी ये है कि कंपनी ने जो है पैसा दिया है, कभी भी कंपनी को लेके शिकायत नहीं रही है निवेशकों को। पिछले दौरान जब इन्होंने बाउंड कर दिया उसके बाद में ये सारी समस्या पैदा हुई है। यही सहारा का ले लें हम, सहारा में आज तक 24,000 करोड़ रुपए देना था, उसके लगभग पैसा जमा हो चुका है सेबी के अकाउंट में, लेकिन दे नहीं पा रहे हैं। अब ये सेबी जो है क्या तो उसको रिलीज करे, पेमेंट को दे दिया जाए निवेशकों को, लेकिन वहाँ भी पेमेंट नहीं दे पा रही है। तो मेन समस्या यह है कि कोई स्पष्ट इसके ऊपर एक्ट नहीं है, इस कारण से ये हो रहा है। PACL का जो मैटर था 2 फरवरी 2016 को इसमें एंट्री ऑर्डर हुआ था, लास्ट ऑर्डर नहीं था कोर्ट का। कोर्ट ने एंट्री ऑर्डर इसलिए दिया कि आपका जो मसला है अपील में गए हो तो कंपनी का तो मानना है कि हम रियल एस्टेट है, ऑथराइज है। इनका मानना सेबी का है कि ये अनऑथराइज है। वो मैटर अभी इनका चल रहा है ऑलरेडी। इन्होंने एंट्रीम ऑर्डर दिया था कोर्ट ने, और अभी जो मिस्टर लोढ़ा के नेतृत्व में जो कमेटी गठित की गई है उनको ये सारा जो प्रभार दिया गया है कि आप इसको जितनी प्रॉपर्टी है उनको सेल आउट करके दे दीजिए।
इतने बड़े स्तर पर जब एक कंपनी चल रही है तो सेबी शुरुआती दौर में परीक्षण नहीं करते कि ऑथराइज्ड है कि अनऑथराइज्ड है।
बिल्कुल करनी चाहिए। ये स्टार्टिंग में जो है ये नहीं करती। आम जनता इसमें पैसा इसलिए लगा देती है कि लोगों को पता है कि रजिस्टर्ड जो कंपनी है वो भारत सरकार रजिस्टर्ड दी है तो उसमें सारे नॉर्म्स जो है वो पूरे कर लिए होंगे, इसलिए जो विश्वास करके लोग जो है उसमें पैसा इन्वेस्ट कर देते हैं।
पैसा लगाने वाले लोग क्या शिक्षित होते हैं 10th class तो?
बहुत बहुत रूरल एरिया के लोग होते हैं, इसमें इतने जो है शिक्षित नहीं हो पाते, और शिक्षित लोग हैं वो भी इसलिए विश्वास कर लेते हैं कि सरकार के माध्यम से जो रजिस्टर्ड दिया हुआ है सारे नॉर्म्स जो है उन्होंने पूरा किया होगा, इसलिए रजिस्टर्ड दिया होगा, इसलिए उनको ऑथराइज किया होगा, तो आप हर व्यक्ति जो है विश्वास कर ही लेगा कि इन्वेस्ट कर लिया जाए।
और अक्सर ये भी देखा जाता है कि जो प्रपत्र दिया जाता है, जो फॉर्म वगैरह होता है, वो एक ही भाषा अंग्रेजी में ही होता है, हिंदी में उसका नामो निशान नहीं।
बिल्कुल बिल्कुल। तो रूरल एरिया के जो अनपढ़ लोग हैं वो उनको समझ नहीं पाते हैं उस चीज़ों को, इसलिए भी जो है ये समस्या आती है इन चीज़ों में लेके।
अच्छा, ये तो बहुत ही एक तरह से जो टीवी की दुनिया नहीं दिखाती है, इतना बड़ा फ्रॉड हो रहा है, मीडिया में जिसके बारे में चर्चा नहीं चलती है, उसके लिए लड़ाई लड़ने के लिए आप लोगों ने एक संगठन बनाया है, all investor safety India, safety organisation.
Safety organisation.
तो इसको एक साथ लाने में आपको मतलब कितनी मुश्किलों का सामना करना पड़ा और क्या हुआ, कैसे आपने इस सबको एक साथ लाया?
जी देखिए, मैं तो इंडिया यूनाइट्स करके हमने एक ब्रॉड कोalition बिल्ड किया था, जिसमें मास मूवमेंट लीडर्स, चाहे वो AISO हो, चाहे वन रैंक वन पेंशन की लड़ाई हो, चाहे किसानों की लड़ाई हो, युवकों का लड़ाई हो, अल्पसंख्यक और दलित आदिवासियों का लड़ाई हो, सबको इकट्ठा करके हमने 30 जनवरी 2019 से लेकर 7 फरवरी 2019 तक लोगों को इकट्ठा किया। हमने ये तय किया कि अपना अपना लड़ाई तो लड़ते ही हैं, पर सरकार सुन नहीं रही है। सबको इकट्ठा करके, ताकतों को इकट्ठा करके हम सरकार को बता दें और पॉलिटिकल पार्टीज़ को बता दें कि इस बार हम आपको 4 साल 5 साल में एक बार सवाल नहीं करेंगे, हर 6 महीने में सवाल करेंगे और बार बार करेंगे। ये एक पॉलिटिकल प्रेशर ग्रुप बन गया, पर ये इलेक्टोरल पॉलिटिक्स में नहीं है। कोई भी संस्था इनमें से इलेक्टोरल पॉलिटिक्स में नहीं है, फिर लोगों के इश्यूज़ के ऊपर इशू फोकस रख के ये लड़ाई आगे बढ़ाया जा रहा है।
तो ये PACL का जो ये पूरा मुद्दा है, अब आगे का रास्ता आपको क्या लगता है कि आगे क्या किया जाना चाहिए?
जैसे मेजर प्रियदर्शी जी ने आपको सिग्नल किया है कि हमने इस लड़ाई को एज ए ऑर्गेनाइजेशन लड़ा, कानून में लड़ा, supreme court में, देश की सबसे बड़ी अदालत में, वो कंटिन्यू जारी है हमारी लड़ाई। लेकिन चूंकि हम ये महसूस कर रहे हैं कि देश में सारी चीज़ें पॉलिटिक्स से प्रभावित हैं, सरकारों से प्रभावित हैं। मैं तो ये कहने में भी हेजिटेट नहीं करूँगा कि किसी न किसी रूप में अदालतें भी प्रभावित हैं। तो ये सब महसूस करके अब हमने एक तरह से पॉलिटिकल प्रेशर भी बनाने का काम किया है। और पिछले दिनों जो 3 स्टेट्स में, 5 में हुआ था लेकिन मेनली 3 में हम लोगों ने वर्तमान जो सरकार है, रूलिंग पार्टी है, उसका विरोध किया हमने और लोगों को जागरूक किया इस बात के लिए कि रूलिंग पार्टी हमारी बात नहीं सुन रही है, समाधान नहीं निकाल रही है। जैसा इन्होंने बताया राय साहब ने कि जेब से पैसा किसी को नहीं देना अपने फंड में से, सारा यहीं से जनरेट करना है और किया जा सकता है। नहीं कर रहे इसलिए हमने अब ये एक रूप लिया है, क्योंकि ये 6 करोड़ लोग हैं, फैमिलीज हैं, उसमें वोटर्स की संख्या यदि हम निकालते हैं थ्रू आउट इंडिया तो वो लगभग 25 to 30 crore जाती है और वो किसी भी सरकार को बदलने के लिए पर्याप्त है वो संख्या। तो 3 स्टेट्स में, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश और राजस्थान में ऐसा हमने प्रयास किया और वहाँ तीनों ही स्टेट में कांग्रेस की सरकार बनी। तो हमारा किसी से ना तो अलायंस है और ना कोई विरोध है। रूलिंग पार्टी चूँकि सेंट्रल गवर्नमेंट सेबी से अधीन है और हमारा ये कहना है कि सेंट्रल गवर्नमेंट उसका समाधान निकाले।
सरकार के साथ तो डायलॉग करने के लिए, विपक्ष के लिए आप तैयार हैं आप लोग, लेकिन वो व्यक्ति जिसके प्रपत्र गायब हो गए होंगे, वो व्यक्ति जिसने इन्वेस्ट तो किया होगा, फिर प्रपत्र दे भी दिया होगा कि मुझे पैसे मिल जाएं, उनको कैसे आप जोड़ते हैं कि इस विरोध में वो आगे आ गए हैं?
जी जी जी, बहुत सारे, देखिए आज का विरोध का हमारा मुद्दा ही यही है कि जिन्होंने मान लीजिए कहीं बाढ़ में किसी का पेपर गुम हो गया, किसी का चोरी हो गया, किसी का जो है आग के जलने से जल गया, या किसी का चूहे ने कुतर दिया, ऐसे तमाम चीज़ें हैं, कोई गुम हो गया किसी भी और कारण से, तो उनके पास अगर पेपर नहीं है तो क्या उसको पैसा नहीं मिलना चाहिए?
हम्म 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 हम्म
ठीक है, पैसा मिलता है, उसके लिए आप क्या प्रावधान कर सकते हो, कोई एफिडेविट ले सकते हो, कुछ और चीज़ें मांग सकते हैं आप, उनको पेमेंट दिए।
हम्म
कोई एक्चुअल में जो कस्टमर था, मानिए कि मैंने निवेश किया, अब मैं नहीं हूँ, ख़त्म हो गया, तो मेरे जो नॉमिनी है या मेरे जो भी उत्तराधिकारी, उसको पैसे मिलना चाहिए।
हम्म
ऐसे भी बहुत सारे केसेस हैं, क्योंकि ये मामला बहुत बड़ा है, इसलिए लाखों लोग ऐसे हो सकते हैं, उनके पैसे मिलने चाहिए। इनके जैसे इंस्टॉलमेंट प्लान में 5 साल में 60 इंस्टॉलमेंट जमा करना था, तो 60 किस्तें एक साथ लेके और 60 रसीदों को आप प्रैक्टिकल सर सोच के देखें, क्या उसका स्कैनिंग करके स्कैनिंग कॉपी भेजना क्या पॉसिबल है? कौन करेगा? वो एक दिन लग जाएगा उसको, एक दिन का उसको दिहाड़ी कौन देगा?
हम्म।
कैफे हाउस पे कराएगा, कहीं भी कराएगा, क्योंकि खुद तो कर नहीं सकता, खुद तो नॉलेज है नहीं उसको, तो वो कराएगा तो उसके लिए उसको 2000 रुपये उसको चार्ज देने पड़ेंगे, कहाँ से आएगा?
आपको आपके पास डेटा है, कंपनी ने पेमेंट लिया, कंपनी के पास डेटा है, कंपनी से पहले आपको मांग लेना चाहिए और होगा आपके पास। और अगर कहीं वेरिफिकेशन करना है तो आपको कंपनी से वेरिफिकेशन कराना चाहिए कि ये जो पैसा मांग रहा है ये सही है या गलत है, और अगर वो ठीक है तो उसको पेमेंट देना चाहिए, क्योंकि कहीं ना कहीं कंपनी का तो रोल है। आप सीधे सीधे सारी जिम्मेवारी निवेशक के ऊपर डाल रहे हैं। कंपनी ने उस टाइम कोई पैन कार्ड नहीं मांगा, ठीक है, लोगों ने पैसा निवेश किया। अब आज आपको पेमेंट देना है, लोगों का पैसा देना है, supreme court ने आदेश दिया है, कमेटी बनी है, उस supreme court के आदेश में कहीं ये चीज़ नहीं है कि आपको पैन कार्ड लेना चाहिए, ये करना चाहिए, वो करना चाहिए, तमाम चीज़ें नहीं है। बोले निवेशक को पैसा देना चाहिए तो निवेशक को पैसा दीजिए।
तो ये थी PACL चिट फंड पर पूरी बातचीत। घोटाले जब भारत में होते हैं, बड़े घोटाले, उनके परत दर परत को खोलने की कोशिश करेंगे तो राजनीतिक साठगांठ खुल के सामने आ जाएगा। इसलिए अगर नागरिक हैं तो बड़े सोच समझ कर वोट दीजिए। आप सभी का शुक्रिया
धन्यवाद।
और आप देखते रहिए न्यूज़क्लिक। शुक्रिया।